तो दोस्तों, बारिश स्टार्ट होते ही ना सबसे पहली चीज़ जो मेरे ख्याल में आती है ना वो होती है चाय और पकोड़े। पर मैं सोच रही थी कौन से पकोड़े बनाऊँ। मेरा जो है ना ब्रेड के पकोड़े खाने का बड़ा मन था और मेरे हस्बैंड को प्याज के पकोड़े पसंद हैं। जब बच्चों से पूछा तो वो चीज़ के पकोड़े बोलने लग गए। फिर मैंने सोचा यार अब सबके लिए अलग अलग बनाना पड़ेगा। मैंने सोचा क्यों ना एक एक्सपेरिमेंट करती हूँ और देखती हूँ कि इसका क्या रिज़ल्ट है। ट्रस्ट में ये इतना कमाल का बनता है ना, आपका दिल खुश हो जाएगा। आज हम बनाने वाले हैं थ्री इन वन पकोड़े की रेसिपी जो डिफरेंट है, हटके है एंड इसका टेस्ट बहुत अच्छा है, सच में बहुत अच्छा है। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर ब्रेड स्लाइस ले ली है। अगर वाइट ब्रेड स्लाइसेस होंगी ना तो ज़्यादा अच्छा होगा। उसकी जो एजेस होंगी ना वो हम हटा देंगे और उसके ऊपर लगाएँगे थोड़ी सी सेजवान चटनी। सेजवान चटनी बाद में लगाएँगे, पहले उसे बेल लेंगे, पतला सा कर देंगे। आप यहाँ पर चाहें तो फिर हरे धनिए की चटनी भी लगा सकते हैं अगर आपको वो पसंद हो तो। उसके बाद हम क्या करेंगे ना, इसके ऊपर डालेंगे थोड़ी सी चीज़। चीज़ को मैंने कद्दूकस कर लिया है। उसके बाद इसके एक कॉर्नर में थोड़ी सी ही चीज़ रखेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं। अब हम इस तरीके से इसको दबाते हुए रोल करेंगे। हमने यहाँ पर सेजवान चटनी लगाई है ना, तो जब आप इसे रोल करेंगे तो इसकी एजेस जो है वो बहुत अच्छे से चिपक जाएँगी और ये जो रोल है वो खुलेगा नहीं। तो इस तरीके से करके हमने यहाँ पर सारे रोल बनाकर रेडी कर लिए हैं। आप देख सकते हैं परफेक्टली मैंने सभी रोल्स को बनाकर रेडी कर लिया है। अब चलिए करते हैं पकौड़ों की तैयारी। तो पकौड़े बनाने के लिए यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज ले लिए थे और उनको बिल्कुल पतले लंबे टुकड़ों में काट लिया है। जितना पतला होगा ना उतने पतले टुकड़ों में हम काटेंगे और उतने ही थिन रखेंगे जितना पॉसिबल होगा हमसे। उसके बाद हम क्या करेंगे ना, जो प्याज के लच्छे हैं उन्हें इस तरीके से खोलेंगे। इससे क्या होगा, जो नाश्ता है हमारा बहुत अच्छा क्रिस्पी बनेगा एंड इसका टेस्ट भी बहुत अच्छे से आएगा। पतले स्लाइसेस काटने हैं और सभी लच्छों को खोल देना है। अब हम इसमें डालेंगे एक कटोरी बेसन, साथ ही हमने इसमें डाला है चार चम्मच चावल का आटा। चावल के आटे से जो इसका फ्लेवर है ना वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है, बहुत ही क्रिस्पी एंड कुरकुरे बनकर हमारे पकोड़े तैयार होंगे। काफ़ी सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया, हरी मिर्च भी आप महीन टुकड़ों में काट कर डाल सकते हैं, बट मेरे बच्चे खाते नहीं हैं इसलिए मैं हरी मिर्च को स्किप कर देती हूँ हमेशा। एक तिहाई छोटा चम्मच हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, एक टीस्पून से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाला है और थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे नमक, स्वाद अनुसार नमक। अब हमें यहाँ पर क्या करना है ना, थोड़ा थोड़ा करके पानी डालना है। इस रेसिपी में ना पानी की सावधानी थोड़ी सी बरतनी होगी। अगर ये मिश्रण गीला हो गया ना तो फिर इसका हम प्रॉपरली इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। तो थोड़ा थोड़ा करके पानी डालिए और इसका थोड़ा गाढ़ा सा घोल बनाकर तैयार कीजिए। थोड़ा थोड़ा करके पानी डालने से क्या होगा ना, इसमें गुठलियाँ भी नहीं बनेंगी और जो घोल बनेगा वो भी बहुत अच्छा गाढ़ा सा बनकर तैयार होगा। तो बस मैं आपको दिखाती हूँ किस तरीके का हमें यहाँ पर घोल बनाना है। मैंने बहुत अच्छे से इसे मिक्स कर लिया है।
अब आप देख सकते हैं जो घोल हमने बनाया है वो गाढ़ा है है ना? पोरिंग कंसिस्टेंसी में नहीं है, थोड़ा सा हमने इसको गाढ़ा रखा है। अब हम इसमें डालेंगे दो पिंच बेकिंग सोडा। इससे ये नाश्ता बहुत ज़्यादा अच्छा बनेगा, क्रिस्पी बनेगा। दो पिंच ही डालेंगे, उससे ज़्यादा नहीं डालना। बस एक से दो बार अच्छे तरीके से आप इसे मिला लीजिए। उसके बाद जो हमने ब्रेड रोल्स बनाकर तैयार किए थे ना, वो हम इसके अंदर डालेंगे। दोस्तों, ये जो है ना एक बहुत ही यूनिक कॉन्सेप्ट है, बट जब आप इस रेसिपी को ट्राई कर लेंगे ना तो आपको ये सच में बहुत पसंद आएगी। अगर आप पकोड़े लवर्स हैं ना तो आपको डेफिनेटली पसंद आएगी, नहीं है तो भी पसंद आने वाली है, don't worry. तो यहाँ पर क्या करना है ना, जो ब्रेड रोल्स हैं उसको डालना है बेसन के मिश्रण में। अच्छे से इस तरीके से हाथों से रोल करेंगे ताकि जो प्याज के लच्छे हैं वो इसके ऊपर चिपक जाएं। एक बात का बहुत अच्छे से ध्यान देंगे, जो इसके कॉर्नर्स हैं ना खुले हुए, उन दोनों साइड पे अच्छे तरीके से बेसन लगना चाहिए, क्योंकि हमने इसके सेंटर में चीज़ डाली है। अगर वहाँ से थोड़े से भी मिश्रण नहीं होगा ना, बेसन का सेट नहीं होंगे, तो क्या होगा, जब हम इसे फ्राई करेंगे ना तो चीज़ बाहर आ जाएगी। तो मेक श्योर करना जो इसके लास्ट वाले दोनों एजेस हैं उन पे बहुत अच्छे से आप बेसन कोट कर लीजिएगा। अब बस गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। हमने कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए रख दिया था, तेल हमारा मीडियम हॉट है। अब इस तेल को अलटते पलटते हुए बढ़िया क्रिस्पी गोल्डन ब्राउन करते हुए हम इस नाश्ते को फ्राई कर लेंगे। एंड ट्रस्ट मी, ये पकोड़े बहुत अच्छे लगते हैं। इनके अंदर आपको ब्रेड के पकोड़े, प्याज के पकोड़े एंड चीज़ के पकोड़े, तीनों का कॉम्बिनेशन मिलने वाला है, जो कि बहुत ही कमाल का है। साथ ही जो सेजवान चटनी है ना, वो भी गेम चेंजर है, बहुत अच्छा इसका फ्लेवर आएगा। अब इनका रंग जब इस तरीके से हल्का सुनहरा हो चुका है ना, कढ़ाई में बबल्स कम हो चुके हैं, तो अब हम इस नाश्ते को निकाल लेते हैं बाहर। आप इसे शाम की चाय के साथ एंजॉय कीजिए, आपको मज़ा ही आ जाएगा। साथ ही आप इसको सर्व करने से पहले ना इसके ऊपर डाल दीजिएगा थोड़ा सा चाट मसाला। इवन हरे धनिया की चटनी के साथ भी ये कॉम्बिनेशन कमाल का है। तो बारिश के टाइम पे आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करना, मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है। और अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखी है, मतलब आपको पसंद आई है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन करना है ना, उससे क्या होगा, मेरी हर लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आपको मिलेगी। और आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर यहाँ तक वीडियो देखी है तो प्लीज़ ढेर सारे कमेंट्स करें, आपके कमेंट्स पढ़कर मुझे बहुत अच्छा लगता है। नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ ज़रूर मिलूंगी। बाय।